Hello all, I hope सबका जो एग्ज़ाम है Web Application का वो बहुत अच्छा गया है। मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स मिल रहे हैं सभी के कि उन्हें काफ़ी हेल्प मिली है मेरी वीडियो से। कुछ एक दो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मुझे कहा कि उनका पेपर अच्छा बिल्कुल भी नहीं गया। I don't know क्या रीज़न रहा, उन तक जो सारी वीडियोस थी वो ठीक से नहीं पहुंची या वो उनके समझने में कुछ प्रॉब्लम्स रही। बाकी I think शायद फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा पेपर ऐसा था जो, जो हमने कवर किया था syllabus, उसी ही में से आया था। कुछ क्वेश्चंस थे जो थोड़े से अलग थे, आ, उसी का सोल्यूशन मैंने यहाँ पर बनाया है, उसी को अभी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आ, मुझे क्योंकि सब्सक्राइबर्स की अब ज़रूरत है, दस हज़ार पूरे होने वाले हैं, तो आप उसमें मेरी हेल्प कीजिए। जो आपके फ्रेंड्स हैं जिनके आपको लगता है कि काम आ सकती है, आपके जूनियर्स हैं स्कूल में, आप उनके साथ जो है ये चैनल मेरा शेयर कीजिए और उनको, उनको कहिए कि आ, ये उसको सब्सक्राइब करें जो एलेवेंथ क्लास के, टेंथ के या नाइन्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं उनके। आ, इससे मेरा सब्सक्राइबर बेस भी बढ़ेगा, उनका बेनिफिट हो जाएगा। तो जेन्युइन का जो है सब्सक्राइबर्स की मुझे ज़रूरत है फ़िलहाल। तो I hope आप सब जो है मेरी थोड़ी सी ये हेल्प भी करेंगे और मुझे मेरे लिए एक तरह से ये thanks का काम करेगा आपकी तरफ से। दूसरा इंपॉर्टेंट जो डिस्कशन मुझे थोड़ा सा करना है, क्योंकि अब आपका ट्वेल्थ पास आउट आप लोग कर रहे हैं एंड आप लोगों का अब आगे हो सकता है ये कंटेंट आपका उतना यूज़फुल ना हो, तो मैं एक आपसे क्वेश्चन जनरेट कर रहा हूँ कि आप किस तरह की वीडियो इन फ्यूचर आपको चाहिए। तो ये एक क्वेश्चन है जो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इसको ज़रूर फिल कर दीजिएगा ताकि आपको जो है एक, एक अच्छा कंटेंट मिल सके आ, मेरे थ्रू एंड आप भी इंगेज रहें मेरे साथ। तो आइए जो है हम स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा पेपर का सोल्यूशन है। तो ये वो Question Paper है जो मुझे एक किसी स्टूडेंट से मिला था एंड हो सकता है आपके पास थोड़ा दूसरा सेट आया तो एक दो क्वेश्चन डिफरेंट हो सकते हैं आपके, वो आप मुझे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं अगर कोई क्वेश्चन आपका अलग आया था इससे। आ, तो इस क्वेश्चन में अगर हम पेपर में स्टार्ट करें तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है आपका जो Employability स्किल सेक्शन में से आया था वो था आपका explain the term startup with respect to entrepreneurship. Entrepreneurship के रेस्पेक्ट में जो है आप स्टार्टअप क्या है, ये क्वेश्चन में पहले भी मेरे जो वीडियोस थे उसके अंदर था कि स्टार्टअप के ऊपर के क्वेश्चन क्या आ सकता है। तो वन मार्क्स का था, आप इसमें दो लाइन भी लिख सकते हैं कि स्टार्टअप वो कंपनी होती है जो अपने स्टार्टिंग फॉर्म में होती है, यानी अभी हाल फिलहाल में एक दो साल में ही उसको अभी बनाया गया है फाउंडर्स के द्वारा। और इसके बारे में लिख सकते हैं कि भाई ये आपकी किसी ज़्यादातर किसी टेक्नोलॉजी या टेक्नोलॉजी ड्रिवन सोल्यूशन पे काम करती है और इसकी जो फंडिंग है वो इसके जो फाउंडर्स हैं वही स्टार्ट करते हैं, छोटे लेवल से भी स्टार्ट किया जा सकता है इसको मिनिमम इन्वेस्टमेंट से। तो इसके बारे में आप एक या दो लाइन भी लिखेंगे तो आपको वन मार्क्स मिल जाना था। I don't know आप किस तरीके से इसको अटैम्प्ट किया है, आप मुझे बताइएगा। तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी मैं जो है बता चुका था, तो ये उसमें से आया है वन मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन था dash is the ability to continue to do something even when it is difficult, यानी जब आपके लिए डिफिकल्टी आ रही है तब भी आप उस काम को कर रहे हैं, तो उस एबिलिटी को हम परसिस्टेंस बोलते हैं। इस पे भी मैंने क्वेश्चंस आपके दिया हुआ था जो मेरे क्वेश्चन की सीरीज थी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल बुक के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify green worker from the following. हमारे पास तीन है, एक ट्रक ड्राइवर है जो डीजल फ्यूल ट्रक पे काम कर रहे हैं, एक इलेक्ट्रीशियन है जो सोलर पैनल इंस्टॉल करते हैं और एक वर्कर है जो कि प्लास्टिक फैक्ट्री में काम करते हैं। तो इनमें से ग्रीन जॉब कौन परफॉर्म कर रहा है? तो इनमें से आपके पास जो electrician solar panel solar panel बना रहे हैं, इंस्टॉल कर रहे हैं, वो पर्सन जो है वो ग्रीन जॉब परफॉर्म कर रहे हैं। तो ये अंडरस्टूड था कि जो आपका एनवायरनमेंट को फ्रेंड बचाने में हेल्प कर रहा है, तो प्लास्टिक फैक्ट्री या फ्यूल ट्रक कहीं या डीजल फ्यूल ट्रक जो है वो आपको कहीं से भी मतलब एनवायरनमेंट को नहीं बचा रहे हैं, नुकसान ही पहुँचा रहे हैं। तो ये ऑप्शन करेक्ट था, तो ये अंडरस्टूड था। A dash worker is one who is employed in environmental sector of economy. जो आपके एनवायरमेंटल सेक्टर में आ, काम करते हैं उन एम्प्लॉयज़ को हम ग्रीन जॉब्स वर्कर्स बोलते हैं, जो एनवायरनमेंट को बचाने के लिए काम करते हैं। Next is explain any two attitude of entrepreneur. Enter ये आपके टू मार्क्स का क्वेश्चन था। एक्सप्लेन ये भी क्वेश्चन मैंने दिया हुआ था, decisiveness, interpersonal skill, organisational skill, initiative, perverseness. तो आप इसमें से कोई भी जो है दो जो है क्वालिटीज़ लिख सकते थे, एटीट्यूड लिख सकते थे एंटरप्रेन्योर के। तो ये क्वेश्चन भी आपका आया हुआ था, मैंने बताया हुआ था। Write any two measures we can take to protect an environment. Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें तो कुछ करना ही नहीं था। हम जो ये भी क्वेश्चन मैंने जो है उसमें दिया हुआ था अलग तरीके से कैसे आप एनवायरनमेंट को बचाएंगे। तो आप स्क्रैप मटेरियल का यूज़ कर यूज़ करेंगे, क्वालिटी का जो प्रोडक्शन है उसका पे काम करेंगे, वेस्ट एक्सचेंज पे काम करेंगे, मैनेजिंग ई वेस्ट को मैनेज करेंगे, इको फ्रेंडली मटेरियल्स का यूज़ करेंगे। तो ये इनमें से आप कोई भी दो मेजर्स लिख सकते थे। तो ये बिल्कुल ही इसमें से आप सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट I think सबने किए होंगे, कोई भी मुश्किल क्वेश्चन इसमें नहीं था, करवाए हुए हैं मेरे सारे क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारे सेक्शन बी में जो पहला क्वेश्चन था N A N plus five, तो यहाँ पर जो एन ए एन है that is not a number. तो मैंने आपको बताया था कि not a number में आप कुछ भी प्लस करेंगे you will get not a number, N A N ही आपको मिलेगा। और अगर ये मिसप्रिंटिंग नहीं है, एन ए एन का एन जो है वो यहाँ पर कैपिटल नहीं है, तो यहाँ पर आपके पास नल आउटपुट भी आ सकता है, क्योंकि एन ए एन हो सकता है कोई वेरिएबल हो ही ना, बट अगर हम इसको मान के चलें ये N A N not a number वाला है तो आउटपुट आपका एन ए एन ही आएगा। तो ये question already as it is same पहले भी आ चुका है, मैंने अपने प्रीवियस ईयर पेपर्स में इसको बताया भी था और समझाया भी था, करके भी दिखाया था, तो इसका आउटपुट यही आना था। Write the statement in JavaScript to declare a variable sum and initialize with ten. तो बहुत सिंपल सा था, ये भी हम अपने प्रोग्राम्स में काफ़ी कर चुके थे कि कोई वेरिएबल कैसे डिक्लेयर करते हैं। तो उसके लिए हम लिखते हैं वेर वेरिएबल का नाम और उसकी इक्वल्स टू करके वैल्यू, सिंपल था। और तो इसमें इतना ही करना था, वन मार्क्स आपके आ गए फ्री के। तो जिसने भी थोड़ी बहुत कोडिंग की थी जो मैंने समझाया था, तो I think इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से अटैम्प्ट करके आए होंगे। तो इसमें आप अगर सिंपली वेर नहीं भी लिखेंगे, सम इक्वल्स टू टेन लिख देंगे तो भी आपका ये करेक्ट होगा, क्योंकि JavaScript में ऐसा कंपल्शन नहीं है कि आप वेर कीवर्ड लगाएं ही लगाएं। How many times will the following loop run. एक लूप है जो आई जीरो से स्टार्ट करके लेस देन इक्वल्स टू फाइव तक चल रहा है और वो हर बार इंक्रीमेंट कर रहा है, तो वो कितनी बार चलेगा? ये टोटल आपका सिक्स टाइम्स चलेगा। कैसे? जीरो पर चलेगा, वन पर चलेगा, टू पर चलेगा, थ्री पर चलेगा, फोर पर चलेगा, फाइव पर चलेगा। तो जीरो से फाइव कितना हो गया? सिक्स टाइम हो गया। सिक्स जब आई की वैल्यू आएगी तो ये लूप ब्रेक हो जाएगा।
Write the example of any two logical operators, कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। दो लॉजिकल ऑपरेटर में एंड और नॉट तीनों में से कोई दो लिख दीजिए आप, यही आपका ANSWER था। इसमें एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं थी, नाम नाम पूछे थे उसने, एग्जाम्पल के साथ पूछे थे। आप एग्जाम्पल भी मैंने दिए हुए थे कि किस तरीके से आप दो कंडीशन के बीच में एंड या और लगाएंगे तो ये उसको ट्रू या फॉल्स रिटर्न करता है। व्हाट इज इंटेलिसेंस, इंटेलिसेंस क्या है, ये क्वेश्चन भी आया हुआ था, सेम सिंपल था, ये मैंने भी करवाया था आपको अपने उसमें क्या इंटेलिसेंस एक ऐसा फीचर है जिससे आप जो लिस्ट ऑफ कोड है सजेशन में अपने आप पॉपअप करके आ जाता है कोड व्यू मोड के अंदर, आप सजेशन में से कोई भी जो आपको नेक्स्ट ऑप्शन है वो सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये आपका इंटेलिसेंस का फीचर था, मैंने बताया था, ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेशन वेब के अंदर था, ये लास्ट फोर्थ यूनिट में से है ये। तो ये क्वेश्चन भी आया हुआ ही है पहले से। Explain the term I A S, I A S की फुल फॉर्म, ये भी क्वेश्चन मैंने मेरी जो सीरीज थी उसके अंदर प्रेजेंट था। इंटरनेट इंफॉर्मेशन सर्विस सर्विसेज या आई I S बोलते हैं इसको। ये विंडोज़ के अंदर आपका वेब सर्वर का काम करता है, सर्विस होती है, एप्लीकेशन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, information collected through web based form can be stored in a dash appropriate field for every entry in the form. यानी जो भी इंफॉर्मेशन वेब बेस्ड फॉर्म से कलेक्ट की जाती है उसको हम एक डाटाबेस या डीबीएमएस के अंदर रखते हैं आ, हमारे सर्वर के अंदर। Write any two ways to convert string to a number, ये भी मैं बता चुका था, टू मार्क्स का क्वेश्चन था, इसमें दो बताने थे, मैंने तीनों बताए थे। पार्सेंट का यूज़ कर सकते हैं, नंबर का यूज़ कर सकते हैं और यूनरी प्लस का यूज़ कर सकते हैं। तीनों एग्जाम्पल मैंने अपनी सीरीज़ के अंदर बताए हुए थे। अब I don't know आप अटैम्प्ट किया या नहीं किया, मुझे बताइए आपने कितने क्वेश्चंस आपके सही हैं इसमें से। Write a command to declare an array A R, explain any one property of array. आपने एक ए आर जो है इस तरीके से आप दो तरीके हैं एरे डिक्लेयर करने का आप कर सकते हैं। And A R dot length यानी डॉट लेंथ करके प्रॉपर्टी होती है जिससे हम लेंथ निकाल सकते हैं एरे की, तो एक प्रॉपर्टी पूछी थी, तो ये भी हम इतनी बार कर चुके थे एरे के क्वेश्चन कि I think इतना तो आप करके आ ही सकते थे, बहुत सिंपल था ये कि एरे डिक्लेयर कैसे करते हैं और एरे की कोई एक प्रॉपर्टी। तो इसमें शॉर्ट लिख सकते थे आप, इसमें रिवर्स लिख सकते थे आप, इसमें आपने लेंथ मैंने हमने किया था, तो ये आपके कोई से भी अगर आप एक प्रॉपर्टी लिखी होगी तो आपको फुल मार्क्स इसमें मिलेंगे मिलेंगे। What do you understand by properties and methods of an object? ये question same as it is मैंने अपने क्वेश्चंस में दिया हुआ था कि ऑब्जेक्ट क्या होते हैं और प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। ऑब्जेक्ट जो है JavaScript के अंदर वो की वैल्यू पेयर होती हैं, आपकी मेमोरी में स्टोर होती हैं, और उसमें मैंने बताया था कि प्रॉपर्टी जो है वो आपकी वैल्यू स्टोर होती है मेमोरी में और फंक्शन के अंदर आपके पास फंक्शन स्टोर होता है मेमोरी में। तो इसका मैंने एग्जांपल भी दिया था कि स्ट्रिंग डॉट लेंथ जो है प्रॉपर्टी है और string dot to upper case वो आपका मेथड है। तो बिल्कुल same as it is question आया हुआ था, देखिए फ्री के मार्क्स थे। Write any two points about snippet. Snippet में मैंने आपको बताया था कि स्निपेट क्या होता है, एक प्रोग्राम का छोटा सा पीस होता है जो हम रीयूज़ करने के लिए यूज़ करते हैं डेवलपर्स को, और इससे हमारा जो है टाइम बचता है एंड एफर्ट बचते हैं बार बार उसको लिखने में। हम उसको जस्ट एक बार लिख कर रख लेते हैं और बार बार अपने कोड के अंदर उसको इंक्लूड कर लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका टू मार्क्स का ही, what do you mean by structure of website. Structure क्या होता है और explain any one use of it. तो स्ट्रक्चर का मैंने बताया था, इसको विजुअल डायग्राम के नाम से दिया हुआ था, स्ट्रक्चर ऑफ वेबसाइट कह लीजिए या विजुअल डायग्राम। तो इसमें क्या होता है, हाइपरलिंक का एक, एक हम ट्री लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं कि हमारे पास इतने इतने हाइपरलिंक्स हैं और वो आपस में इस तरीके से कनेक्टेड हैं। इससे हमें ये पता लग जाता है स्ट्रक्चर से कि हमारे कोई ऐसा पेज तो नहीं है जो डिसकनेक्टेड है, यानी पूरी वेबसाइट में उसका कहीं लिंक जो है वो काम नहीं कर रहा है या वो ब्रेक तो नहीं है कि हमने दिया है लेकिन वो उससे लिंक नहीं बन पा रहा है। तो ये आपका मैंने क्वेश्चन बताया था, सेम एज इट इज आ गया। देखिए, write a function in JavaScript that accept two integer variable and return their sum. ये थोड़ा सा अलग था लेकिन बिल्कुल सिंपल था। अगर आपने थोड़े से प्रोग्राम की प्रैक्टिस की थी तो इस, इसमें भी करने में कोई दिक्कत नहीं थी। इसमें आप किसी भी एक नाम से, क्योंकि फंक्शन का नाम तो दिया नहीं, आप सम नाम से बनाइए, टोटल नाम से बना दिए, टी नाम से बनाइए, टोटल नाम से बनाइए, किसी भी नाम से बनाना था। फिर उसमें जो है सेम प्रॉम्प्ट मेथड से हमने दो नंबर्स एंटर करवा लिया यूजर से। देन इसमें parse int a parse int b जो है दो मेथड लगा के हमने एक में ए पास कर दिया, एक में बी। हम इसमें डायरेक्टली पहले वाली लाइन के अंदर भी दे सकते हैं जो मैंने एग्जांपल्स में दिए थे। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो और सिंपली उसमें क्या करता था, पार्स इंट से जब आपने उसका डाटा टाइप चेंज कर लिया, स्ट्रिंग से नंबर करवा लिए, तो आप उसका सम परफॉर्म कर दीजिए और रिटर्न कर दीजिए। तो इसमें कुछ क्वेश्चंस मैंने अगर इसको लिखना है तो आप मैं, मैं इसको स्क्रिप्ट के अंदर टैग लगा के करेंगे और उसको कॉल भी करेंगे, तभी आप इसको प्रैक्टिस कर। बट एग्जाम में आपसे इतना ही पूछा था फंक्शन लिखना है तो आप सिंपल इतना लिख सकते थे। आप जो पहली दो चार स्टेटमेंट है उनको दो स्टेटमेंट में लिख सकते थे, वो भी ठीक होगा। तो ये थ्री मार्क्स आपके फ्री के हैं। सिंपल था, मैंने काफ़ी क्वेश्चन इस पर करवाए थे, तो आई थिंक ये भी आप करके आए होंगे। Explain the term inner function in JavaScript with example. JavaScript में इनर फंक्शन क्या होता है? कुछ नहीं होता इनर फंक्शन। एक फंक्शन के अंदर जो फंक्शन लगता है उसको नेस्टेड फंक्शन या इनर फंक्शन बोलते हैं। बाहर वाला फंक्शन आउटर फंक्शन कहलाता है, और उस ब्रैकेट के अंदर फंक्शन के ब्रैकेट में अगर एक और फंक्शन डिक्लेयर कर दिया आपने तो वो आपका इनर इनर फंक्शन कहलाता है। तो इनर फंक्शन उसी फंक्शन के अंदर एक्सेसिबल होगा और कहीं एक्सेसिबल नहीं होगा। तो एग्जांपल के लिए यहाँ पर एक आउटसाइड नाम से फंक्शन बनाया, उसके अंदर हमने एक इनसाइड नाम से फंक्शन बनाया। तो जो हम यहाँ पर इनसाइड फंक्शन को कॉल करेंगे तो वो इनसाइड फंक्शन आपका सिर्फ और सिर्फ और जो बाहर वाला फंक्शन है उसके अंदर कॉल होगा, मेन प्रोग्राम से वो कॉल नहीं होगा। तो ये आपका इनर फंक्शन का एग्जाम्पल था। ये थोड़ा सा नया स्टेटमेंट था, बुक में था, बट हम इसको कवर नहीं कर पाए। Explain the use of reverse method. ये हमने किया था कि रिवर्स मेथड क्या है JavaScript में, और इसने कहा है कि एक फंक्शन बनाकर समझाइए रिवर्स मेथड क्या होता है। तो रिवर्स मेथड आपके एरे के एलिमेंट को रिवर्स कर देता है, उनका ऑर्डर चेंज कर देता है। एग्जाम्पल के लिए हमने इसमें जैसे एक सिंपल सा प्रोग्राम लिया, इसमें पूछा कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, तो उसको मैंने दो तरीके से अलग अलग समझाने की कोशिश की है कि एक फंक्शन आर रिवर्स लिया, ए डॉट रिवर्स हमने उसको अंदर परफॉर्म कर दिया एंड उसको डिस्प्ले करवा दिया। तो ये सिंपल आपका रिवर्स में आपका शो करेगा, जो भी उसके कंटेंट होंगे वो आपको रिवर्स ऑर्डर में मिल जाएंगे।
रक्षित हैज़, अच्छा इसके, इससे जो पहले वाला ये जो प्रोग्राम है इसके अंदर एक चीज़ और है, मैंने जो इसका प्रोग्राम बनाया है उसके अंदर सैंपल एरे में इसको कॉल करके दिखाया, तो उसका लिंक भी मैं डाल दूंगा, आप उसको एक बार चला कर देखेंगे अगर आपको कहीं डाउट होगा तो। बट इतना भी लिख देते हैं अगर आप तो आपका आउटपुट जो है सही माना जाएगा, मार्क्स मिलेंगे मिलेंगे क्योंकि फंक्शन पूछा खाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rakshit has created a website and his friend has suggested to him to go for a free hosting server as Rahul is still learning to create a website. कह रहा है कि रक्षित ने जो है एक वेबसाइट बनाई है और उसके फ्रेंड ने उसको सजेस्ट किया है कि वो फ्री होस्टिंग सर्विस लेगा क्योंकि वो भी अभी अभी जो है लर्न कर रहा है वेबसाइट बनानी। तो क्या कहता है, give the requirement to host a website with one's own server. अगर आप अपना अपना सर्वर ऑन करते हैं तो आपको क्या रिक्वायरमेंट है, क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी आपको, एंड उसके लिए जो है तो आप मेजर जो हमें ज़रूरत पड़ेगी, अगर हम अपनी परमिसेस में अपना सर्वर लगा रहे हैं तो हमें उसके लिए एक अच्छा सीपीयू जो लगाना होगा, उसके अंदर रैम अच्छी हो कॉन्फ़िगरेशन होनी चाहिए, हार्ड डिस्क आपकी काफ़ी जैसे एसएसडी आजकल चल रही है हाई स्पीड के लिए वो होनी चाहिए। इसके अलावा एक इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी, हमें स्टेटिक आईपी लगाना पड़ेगा, उसमें twenty four by seven power backup का ऑप्शन होना चाहिए हमारे पास, हमेशा कभी वो ऑफ ना हो, ऑनलाइन यूपीएस लगाना पड़ता है उसके लिए। अगर हम अपनी परमिसेस में यानी अपने घर पे अपने ऑफिस के अंदर सर्वर लगा रहे हैं। और इसके अलावा हमें उसमें विंडोज़ या लाइनक्स सर्वर इंस्टॉल करना पड़ेगा और कोई आईएस या अपाचे जैसी सर्विस इंस्टॉल करके बहुत सारी कॉन्फ़िगरेशंस करनी पड़ेंगी। ये तब है जब हम और उसके अंदर अपनी वेबसाइट डालनी पड़ेगी। तो वो सब नॉलेज हमें होनी चाहिए अगर हम खुद का अपना सर्वर अपने घर पे बना रहे हैं। बट इसी में दूसरा ऑप्शन है हमारे पास कि हम अपना सर्वर ना बनाकर किसी फ्री या पेड जो आपके मंथली बेसिस पर रेंट पर हमें सर्विस प्रोवाइडर है, होस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर वो दे रहे हैं, तो वहाँ पर हमें क्या चेक करना है? तो वहाँ पर हमें चेक करना है कि भाई वो किस तरह का सर्वर है, डेडिकेटेड है या शेयर्ड है या क्लाउड बेस्ड है, ओएस कौन सा मिल रहा है, विंडो या लाइनक्स जो हमें कंपनी दे रही है, वो रैम कितनी है, बैंडविड्थ कितनी है, स्टोरेज क्या ऑप्शन अवेलेबल है, डाटाबेस की हमें ज़रूरत है या नहीं है, वो सपोर्ट दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, डोमेन नेम हमारे पास है या नहीं है, या वो फ्री डोमेन नेम प्रोवाइड कर रहे हैं, ईमेल सर्विस की ज़रूरत हमें है या नहीं है, इनिशियल लेवल पर शायद ना हो, सपोर्ट कैसा दे रहे हैं, अगर हम कहीं आ, कहीं फंस जाते हैं तो हमें सपोर्ट मिलता है नहीं मिलता है, कंट्रोल पैनल हमें कैसे मिल रहा है वहाँ पर, एसएसएल सर्टिफिकेट हमें ऑप्शन जो एचटीटीपीएस के लिए चाहिए वो है या नहीं है वहाँ पर, एफटीपी लॉगिन के लिए ऑप्शन है या नहीं है, लैंग्वेज कौन कौन सी, जैसे हम तो H T M L C S S Java है स्क्रिप्ट है, अगर हम पी एच पी पाइथन या, या और कोई लैंग्वेज यूज़ करते हैं जे एस पी एस पी तो वो सपोर्ट है या नहीं है, बैकअप और रिस्टोर के क्या ऑप्शन है, तो ये सब ऑप्शंस देखते हैं हम। इसी में दूसरा क्वेश्चन था web hosting provider allow other methods, क्या दूसरे मेथड्स हैं अपनी अपलोड करने के लिए। तो हमारे पास एक तो कंट्रोल पैनल मिलता है आजकल, सी पैनल बोलते हैं, उसी के अंदर जैसे आप गूगल ड्राइव पे अपनी कोई फाइल अपलोड करते हैं, ऐसे आपके पास वहाँ आपकी जो वेबसाइट की डायरेक्टरी होती है वो आ जाती है, वहाँ से आप क्लिक करते हैं और वहाँ से आप कर सकते हैं। इसके अलावा तो आपको दूसरा मैंने बुक में भी था एफ टी पी लॉगिन के थ्रू मिलता है। तो ये दो ऑप्शन हैं आपके पास जहाँ से आप अपनी वेबसाइट के अंदर कंटेंट अपलोड कर सकते हैं, एक कंट्रोल पैनल के थ्रू जो ब्राउजर के थ्रू होता है और एक एफ टी पी के थ्रू जो आप जिसमें आप एफ टी पी क्लाइंट अपनी मशीन पे आप डाल के उसमें अपलोड कर सकते हैं सर्वर की सारी डिटेल डालकर। तो ये दो ऑप्शंस थे। ये एफ टी पी लॉगिन और जो है मैंने बताया भी था, हाँ ये थोड़ी सी नई चीज़ थी आपके लिए।
नेक्स्ट आपके कंपिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस थे, जिसमें आपके फोर मार्क्स के क्वेश्चन थे, इसमें आपने दो अटेम्प्ट करने थे। Write a program in JavaScript that accept three number from user and display the average value. ये बहुत ईजी था, इसमें कुछ भी नहीं करना था, एक छोटा सा प्रोग्राम लिखना था जिसमें यूजर से तीन नंबर एंटर करवाने थे। तो नंबर एंटर करवाने के लिए मैंने बताया था प्रॉम्प्ट मेथड लगता है। इसमें हमने तीन मैसेज दिए, enter first number, enter second number, enter third number, और वेरिएबल ए बी सी के अंदर प्रॉम्प्ट मेथड के थ्रू हमने वैल्यू एंटर करवा ली। फिर N one, N two, N three के अंदर पार्स इंट के थ्रू वही नंबर्स को हमने स्ट्रिंग से हमने क्या किया, उनको कन्वर्ट कर लिया हमने इंटीजर में यानी नंबर्स में। और फिर सिंपल करा, where average equals to N one plus N two plus N three, तीनों को प्लस करा, थ्री से डिवाइड कर दिया, एवरेज निकल गई और उस एवरेज को प्रिंट करवा दिया, डिस्प्ले करवा दिया, दैट्स इट। तो ये इस बहुत ही सिंपल था, फ्री के फोर मार्क्स थे ये। Next, predict the output of the following, ये आपका प्रोग्राम था जिसमें आपके एक स्ट्रिंग थी जिसमें आपसे एक मैसेज था honesty is the best policy, और इसमें आपसे S T R dot match, match जो था वो आपसे पूछा था कि यहाँ पर है। इसमें देखिए दो जगह पॉलिसी सर्च किया है, दूसरी जगह पॉलिस और पॉलिसी की स्पेलिंग गलत कर दी। तो जब आप सर्च करते हैं तो या तो वो आपका अगर सही मैच हो जाता है तो वो वो स्ट्रिंग रिटर्न कर देता है, हाँ भाई मिल गई है जो है आपको, और अगर वो नहीं मिलती है तो वो आपका नल रिटर्न कर देता है। तो इसमें दो बार फर्स्ट और फोर्थ बार आपका पॉलिसी रिटर्न होगा और सेकंड और थर्ड बार नल रिटर्न होगा। तो आपके जो जो आपकी स्ट्रिंग होती है इसके अंदर हम रेगुलर एक्सप्रेशंस का यूज़ करके एक सर्चिंग कर सकते हैं नॉर्मल। आपके जो है इंडेक्स ऑफ से, इंडेक्स ऑफ से भी बताया था मैंने, वहाँ पर हम सर्च कर सकते हैं। वो इंडेक्स रिटर्न करता है, यहाँ पर सिर्फ मैच रिटर्न करता है कि हाँ भाई है या नहीं है। तो इसमें हम रेगुलर एक्सप्रेशंस का भी यूज़ करते हैं, जिसमें स्टार वगैरह लगा के हम फाइल का नाम के आगे की वैल्यू सर्च कर सकते हैं, बट यहाँ पर नहीं यूज़ किया उसका। और आपके ये नल रिटर्न करता मैंने बताया, तो ये इसका आउटपुट आना था। लास्ट क्वेश्चन था इसमें, Kritika is learning to create multimedia website, give answer the following to help her to gain knowledge before designing and developing website. Website बनाने से पहले उसको किन किन बातों का ध्यान रखना है, वेबसाइट बनाना चाहती है जो कृतिका। तो पहला क्वेश्चन था इसी के अंदर, ये भी क्योंकि इजी था, give any one internet browser support multimedia. तो आपके जब जितने भी आजकल लेटेस्ट ब्राउजर हैं, गूगल क्रोम है, मोजिला, किसी का भी नाम लिख देते हैं, सब मल्टीमीडिया सपोर्ट करते हैं, ऐसा कोई नहीं जो नहीं करता। एक टेक्स्ट बेस्ड आता है उसको छोड़ के सब सपोर्ट करते हैं। What are raster graphics, second question था इसी में, रास्टर ग्राफिक्स क्या है। ये क्वेश्चन आपका आ गया था आपके फर्स्ट सेकंड चैप्टर में से, रास्टर ग्राफिक्स। उसमें बताया था दो तरह की इमेज होती हैं, एक वेक्टर और एक रास्टर। तो ये वहाँ से उठ के आया क्वेश्चन। तो अगर आपको याद होगा तो आपने लिख दिया होगा, अदरवाइज क्योंकि हमें हमारे सिलेबस में तो ये था नहीं। तो डिजिटल इमेज जो हम किसी भी छोटे छोटे पिक्सल से मिलके बनी होती है ग्रिड के फॉर्म में, वो आपकी जो है आ, कह सकते हैं कि रास्टर इमेजेस होती हैं जो हम फोटो डिजिटल किसी भी कैमरे से क्लिक करते हैं, तो वो आपकी रास्टर ग्राफिक्स होती हैं। नेक्स्ट, या स्कैनर से स्कैन करते हैं हम कोई फोटो।
Identify the type of file of the following. Dot A U जो है वो आपकी ऑडियो फाइल है, डॉट एम पी जी आपकी वीडियो फाइल है। तो ये पेपर का सोल्यूशन था। मुझे बताइए आपके कितने क्वेश्चंस आपके हिसाब से इसके हिसाब से सही हैं। एंड आई होप आपका uh, एग्ज़ाम अच्छा ही गया है। And again I am requesting you to help me in increasing my subscriber. Subscribe करिए और अपने फ्रेंड से करवाइए एंड जितना हो सके uh, जो है uh, तो शेयर कीजिए कि हाँ और लोगों के भी ये काम आ सके। बाकी जो मैंने सर्वे आपको दिया है उसको प्लीज़ फिल करिए ताकि आपको और अच्छा कंटेंट मिल सके। तो thank you very much, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।